वेल्कम बैक टो आचला मिस्टर इंडियन ट्रेवलर तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप अपना इसके बाद आपने uaintery.ica.gov.ae आपने लिखा और इसमों इंटर कर लिया तो जैसे आप इंटर करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह पर पेज ओपन हो जाएगा यहां पर देखेंगे आप federal authority of identity and citizenship ओके और आप चाहे तो इसमें इस page पर direct मेरे link से भी आ सकते हैं आपको description में मैं link दे दूँगा सबसे बहुत ओप्शन देखेंगे आप चेंज language का है यहां से आप language चेंज करने जाते हैं कर सकते हैं translate, translate का option है उसके बादर services, service description आप इसको पढ़ सकते हैं इस service allow a residence with a valid residence visa to confirm entry, re-entry to UAE उसके लिए है note warning दिया, dear customer can only enter a password number that has the valid resident permit issue by the ICA तो यह गहरा है आपने पासपोर्ट नमबरों करेंट डालना है उसके निचे देखो information required, information required में आपने क्या डालना है यहाँ पे आपनी Emirates ID number आपने डालनी है यहाँ पे, Emirates ID number आपने डाली उसके आपने क्या अगनना है, अपना passport पासपोर्ट नमबर आपने डालना है बड़ आपने यहाँ पे न वही passport number डालना है जो आपने पहले ICA का approval के लिए जब apply किया था न वही डालना है और Emirates ID number आपने वही डालनी है जो पहले आपने ICA approval के टाइम पे डाली भी थी ठीक है न उसका भी मैंने वीडियो बनाए आपको description में मिल जाएगा और private and भी मिल तो देखो वही आपने डालना इसमें passport number वही डालना है passport type आप यहाँ से choose कर सकते हैं वैसे जादतर ordinary होता है तो ordinary आप यहाँ से choose कर लें बांकि आपको अधर है तो आप चूज कर सकते हैं जैसे private है या diplomatic जो भी है ओके ठीक है उसके बाद देखो current nationality आप यहाँ से अपनी current national चूज कर लें तो जहां से भी आप हैं जैसे India, Pakistan, Nepal, Bangladesh, Italy, Japan जहां से भी आप हैं वहां के आप मतलब जहां से भी हैं वहां से आप choose कर लें जैसे मैं यहां से choose कर लूँगा ठीक है उसके बाद आपने देखो I am not a robot उसमें अपने click कर लेना है उसके बाद नीचे आपको एक option दीखेगा यहां पर check तो आपने check पर click करना है जैसे यह आप mobile phone से भी आप इसको easily कर सकते हैं इस form को वैसे मैं desktop से कर रहा हूँ भी बट आप mobile phone से बड़ी easily कर सकते हैं ठीक है तो check पर click करते हैं देखते है क्या status तो जैसे आप check पर click करेंगे तो देखो मेरा red status यहां पर दि तो यह red signal है तो इस तरह से आप अपना IC approval का status चेक कर सकते हैं तो फिलार इस वीडियो में इतना ही था अगर आपको वीडियो अच्छी रगी तो like, share, comment and subscribe जरूर करना and thanks for watching see you in next video